हेलो दोस्तों, मैं हूं Asif andhra wala, स्वागत करता हूं आप सबका Pixel world hindi के एक लेटेस्ट वीडियो में। तो दोस्तों मेरे हाथ में है Oppo Reno 10x Zoom, जिसमें ColorOS 11 और Android 11 का अपडेट आ चुका है, जिसका ट्रायल वर्जन कैसे लेना है मैंने आपको शॉर्ट वीडियो बना के यूट्यूब में अपलोड कर दिया था। अगर आपने नहीं देखा तो देख लीजिए। और इसमें ColorOS 11 का अपडेट आने के बाद कौन से ऐसे धमाकेदार फीचर हैं जो कि आपको काफ़ी इम्प्रेस करने वाले हैं, तो इस वीडियो में आपको 20 प्लस फीचर्स के बारे में बताऊंगा जो कि ColorOS 11 में मिल रहे हैं। तो बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Pixel world hindi. तो UI में सबसे पहले मुझे देखने को मिलता है इंटरफेस, जो कि काफ़ी मुझे स्मूथ और नीटली लगा। जैसे कि आप देख लीजिए, मैं किसी भी ऐप में अगर जाता हूं और बाहर आता हूं या नोटिफिकेशन पैनल खींचता हूं और बाहर जाता हूं, तो आप देख लीजिए स्क्रीन के ऊपर एक जूम आउट जूम इन जैसा आपको एक छोटा सा एनिमेशन यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी कूल लगता है। और दूसरा यहाँ पे देख लीजिए, जैसे ही आप नोटिफिकेशन पैनल को ऊपर से खींचते हो तो पहले ये जो सफ़ेद वाला आपको बैकग्राउंड पैनल है ये पूरा का पूरा स्क्रीन कवर करता था, लेकिन अब यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको क्लॉक, वेदर सब अलग कर दिया गया है और नीचे आपको ये नोटिफिकेशन पैनल जो है ये इसे अलग कर दिया गया है। इसका रीज़न यही होगा कि आप सिंगल हैंड से भी इसे, सिंगल फिंगर से आप इसे यूज़ कर सकते हो। ये आपके फिंगर तक आराम से पहुँचने के लिए अवेलेबल हो चुका है। अगर आप इसमें कोई सा भी नोटिफिकेशन पाते हो तो वो नोटिफिकेशन भी इसके नीचे आपको अलग एक अलग टुकड़े में दिखाई दिया जाएगा। पहले ऐसा होता था कि इसी पैनल में जुड़ के नोटिफिकेशन आपको दिखता था, लेकिन यहाँ पे छोटे छोटे गैप के बाद आपको टुकड़े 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 में आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन दिखेंगे। और दोस्तों अगला फीचर देख लीजिए, यहाँ पे अगर हम ऐप ड्रॉअर पर जाते हैं तो यहाँ पे बैकग्राउंड देख लीजिए, मैंने अगर लाइट थीम रखी हुई है तो यहाँ पे बैकग्राउंड थीम भी लाइट कलर की है। अगर मैं डार्क रखूँगा तो ये बैकग्राउंड वॉलपेपर भी डार्क कलर का यानी कि ब्लैक हो जाएगा। पहले ऐसा होता था कि ये एक ब्लर शेड में हमें दिखता था, उसके ऊपर सारे आइकॉन्स हमें दिखते थे, तो ये स्टॉक एंड्रॉइड के नज़दीक कर दिया गया और काफ़ी कूल और काफ़ी सिंपल यहाँ पे ऐप ड्रॉअर हमें देखने को मिलता है। और दोस्तों अगला फीचर देख लीजिए, आप अगर मैसेज के ऐप में जाते हो और यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे आपको मैसेज और नोटिस को अलग अलग कर दिया गया है। पहले ऐसा होता था कि मैसेज का सब एक ही लाइन था और सबसे ऊपर आपको नोटिफिकेशन का एक छोटा सा आपको बॉक्स दे दिया जाता था जिसमें सारे के सारे नोटिफिकेशन एक साथ आते थे, लेकिन यहाँ पे अब नोटिस का अलग और मैसेज का अलग डिवाइड कर दिया गया है। तो ये काफ़ी अच्छा है, जिससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आपको नोटिस देखना है या मैसेज पढ़ना है। और दोस्तों कैमरा के ऐप में भी ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं किए गए, लेकिन थोड़ा UI change कर दिया गया है। जैसे कि यहाँ पे ऊपर की तरफ आप देख लीजिए, इसमें एक AI का ऑप्शन ऐड कर दिया गया है। और ऊपर की तरफ से अगर आप नीचे स्लाइड करते हो, स्वाइप करते हो, जो भी आप कहते हो इसे, तो आपको यहाँ पे कुछ सेटिंग्स देखने को मिलते हैं, जो कि पहले सेटिंग्स इधर उधर थे, लेकिन यहाँ पे एक ऑप्शन दे दिया गया है स्वाइप का ऑप्शन, इसमें सारे के सारे सेटिंग्स दिखते हैं और AI का ऑप्शन यहाँ पे दे दिया गया है। और नीचे आप यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे आपको गूगल लेंस का ऑप्शन भी यहाँ पे बाहरी की तरफ दे दिया गया है।
और यहाँ पे एक अच्छी बात आपको बता दूँ कि अगर आप कोई सा भी यहाँ पे फ़ोटो स्नैप करते हो तो यहाँ पे एक छोटा सा आपको आइकन दिखेगा, जिसे आप ऊपर करने से आप इधर से ही इसे या तो एडिट कर सकते हो या तो शेयर कर सकते हो। तो ये ऑप्शन मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और दोस्तों मैं कैमरा के अंदर एक ऑप्शन आपको बताना भूल गया। जैसे कि आप यहाँ पे वीडियो में जाते हो और उसके बाद पहले से यहाँ पे हमें स्टडी मोड एक देखने को मिलता था, जिससे हम अपने फ़ोन को ज़्यादा हिलता हुआ ना करते हुए आराम से वीडियो कैप्चर कर सकते थे, यानी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते थे, जिसे यहाँ पे थोड़ा अपडेट करके यहाँ पे देख लीजिए प्रो का ऑप्शन यहाँ पे दे दिया गया है। पहले यहाँ पे अल्ट्रा स्टडी था, अब यहाँ पे प्रो स्टडी हो गया है। तो यहाँ पे अब इसका नाम अल्ट्रा स्टडी प्रो देख लीजिए। यहाँ पे जैसे ही मैं ऑप्शन ऑन करता हूँ तो यहाँ पे आपको अल्ट्रा स्टडी प्रो का ऑप्शन देखने को मिलता है। यानी कि स्टडी तो पहले से ही ऑप्शन था, अब साथ में अल्ट्रा स्टडी प्रो का ऑप्शन भी यहाँ पे दे दिया गया है वीडियो रिकॉर्डिंग के दौरान। और यहाँ पे टाइमर के तरफ मैं अगर जाता हूँ तो ये ऑप्शन पहले था या नहीं मुझे नहीं मालूम। जैसे कि आप अगर टाइमर में कुछ भी सेट कर सकते हो, जैसे कि आपको 2 मिनट ब्रश करना है या फेस मास्क आपने लगाया है 15 मिनट का, और कुछ भी आप यहाँ पे अपना वर्किंग के हिसाब से यहाँ पे ऐड कर सकते हो और उतने टाइम के हिसाब से ये अलार्म बजना स्टार्ट हो जाएगा। शायद ये पहले था या नहीं मुझे आइडिया नहीं है, मैंने पहली बार देखा तो आपके सामने इसे शेयर कर दिया। और दोस्तों यहाँ पे एक अनइंस्टॉल का ऑप्शन दे दिया गया है जो कि काफ़ी कूल लगता है। जैसे कि आप ऐप ड्रॉअर में जाते हो और यहीं से आपको अनइंस्टॉल करने का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पे एक आइकॉन है, मैंने पकड़ लिया और उसके बाद यहाँ से मैं अनइंस्टॉल कर रहा हूँ। तो यहाँ पे इसका UI देखिए काफ़ी मस्त लगेगा आपको। जैसे कि यहाँ पे अनइंस्टॉल का ऑप्शन दिया गया है और मैं इसे करता हूँ तो जैसे कि आपको यहाँ पे देख लीजिए काफ़ी मस्त लग रहा है यहाँ पे अनइंस्टॉल होते वक्त। जैसे आपको एंड गेम में थैनोस जब चुटकी बजाता है तो सब मट्टी मट्टी हो जाता है, आपको ऐसा ही एनिमेशन कुछ यहाँ पे देखने को मिलता है। और दोस्तों अगर हम अपने वीडियो प्लेयर में चले जाते हैं, वीडियो प्लेयर में जाने के बाद किसी भी वीडियो को हम यहाँ पे प्ले करते हैं तो यहाँ पे हमें एक ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि है MP3 का। यानी कि अगर आपको वीडियो नहीं देखनी, अगर आपको सिर्फ इसकी MP3 सुननी है तो यहाँ पे आपको MP3 का ऑप्शन दिखाई दिया जाएगा, यानी कि जो हेडफोन का ऑप्शन है वो। और दोस्तों अगला अपडेट ये है कि अगर हम अपने होम स्क्रीन को लॉन्ग प्रेस करते हैं तो यहाँ पे देख लीजिए नीचे की तरफ हमें कुछ सेटिंग के ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जो कि पहले इसका UI कुछ अलग तरीके से था, अब देखने में काफ़ी कूल और काफ़ी नीटली लग रहा है। और दोस्तों अगर मैं आपको वॉलपेपर वाले सेक्शन में जाके दिखा दूं तो ColorOS 11 में यहाँ पे कोई भी वॉलपेपर नया ऐड नहीं किया गया है, सारे के सारे पुराने हैं। लेकिन यहाँ पे लाइव वॉलपेपर के सेक्शन में मुझे एक वॉलपेपर जो है लाइव वॉलपेपर ये नया दिखा। जैसे कि अगर मैं इसे थोड़ा मूव करता हूँ तो यहाँ पे देख लीजिए ग्लोब थोड़ा मुझे हिलता हुआ दिख रहा है। ये थोड़ा ठीक ठाक लगता है, पहले ये नहीं था, इसमें ऐड किया गया है। अब चलिए दोस्तों, जिसका आपको बेसब्री से इंतज़ार है उस ऑप्शन में हम चले जाते हैं, जो कि है आपका फेवरेट पर्सनलाइजेशन। तो इसमें हम चले जाते हैं और जाने के बाद देख लीजिए, और यहाँ पे हमें सारे के सारे सेटिंग्स एक जगह देखने को मिल जाते हैं, जो कि है थीम्स, वॉलपेपर्स, AOD यानी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले और आइकॉन स्टाइल। एक एक करके मैं आपको सारे ऑप्शन यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो पहला वाला जो है थीम्स, थीम्स तो आप जानते होंगे कैसे आपको चेंज करना है और डाउनलोड करना है। वॉलपेपर भी वही है। यहाँ पे ये वाला ऑप्शन जो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का, इसमें काफ़ी सारा अपडेट किया गया और काफ़ी सारा यहाँ पे स्टफ भी डाला गया है। तो जैसे कि देख लीजिए यहाँ पे मेन चीज़ जो यहाँ पे है तो वो देख लीजिए, ऐसे वाले आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे दिए गए हैं और हम कस्टम अपनी तरफ से भी बना सकते हैं। देख लीजिए यहाँ पे आप चाहे तो इसे डिजिटल कर सकते हो या एनालॉग को हटा सकते हो। देख लीजिए यहाँ पे सुई आ गई है, सुई को हटा दिया, सुई डाल लिया। तो और नीचे यहाँ पे आप डेट को हटा सकते हो, बैटरी हटा सकते हो या नोटिफिकेशन हटा सकते हो। और इसे चाहे तो आप नीचे जितने भी आपको नोटिफिकेशन है इसका कलर आप चेंज कर सकते हो। तो ये एक अच्छा मुझे लगा ऑप्शन, बहुत सारे यहाँ पे दिए गए हैं। और चाहे तो आप यहाँ पे अपना कस्टम बना भी सकते हो। जैसे कि यहाँ पे एक बहुत सारे कलर्स दिए गए, मैंने ये वाला कलर ले लिया। और यहाँ पे कुछ टूल्स दिए गए हैं, जिससे कि मैं ये लेके कुछ ऐसा करता हूँ तो कुछ ऐसा बन जाता है। और यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे हमें टूल्स दिए गए हैं, जिससे कि मैं कुछ भी करता हूँ तो कुछ भी बन ही जाता है। यहाँ पे आप अलग अलग कलर सेलेक्ट करके अलग अलग अपने हिसाब से बना सकते हो। और ये क्लॉक का एनिमेशन बनाने के बाद आप इसे ही ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के लिए आप रख सकते हो। तो ये एक ऑप्शन था। और उसके बाद यहाँ पे कुछ कोटेशंस दिए गए हैं, जो इसे भी आप रख सकते हो अपने एड ऑन डिस्प्ले पे। और यहाँ पे कुछ देख लीजिए टेक्स्ट एंड इमेज, यानी कि आप टेक्स्ट भी और इमेज भी रख सकते हो। और बाकी ये उनके तरफ से दिए गए एनालॉग क्लॉक्स हैं, डिजिटल क्लॉक्स हैं और ये वाले, इसमें कोई अपडेट या चेंजेस नहीं किए गए हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा ऐड किया गया है जो कि इनके तरफ से मिले हैं और हम अपनी तरफ से खुद बना भी सकते हैं। तो ये ऑप्शन आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता देना। और दोस्तों यहाँ पे आइकॉन में काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं। अगर मैं आइकॉन वाले सेक्शन में चला जाता हूँ तो मैं आपको डिटेल्स बता दूँ। देखिए आप, पहले यहाँ पे जो था डिफ़ॉल्ट, तो डिफ़ॉल्ट में हम छोटा बड़ा नहीं कर सकते थे आइकॉन्स को। यहाँ पे देख लीजिए हम छोटे बड़े कर सकते हैं। और मटेरियल स्टाइल और पेबल स्टाइल में भी हम छोटे बड़े नहीं कर सकते थे। सिर्फ यहाँ पे जो कस्टम वाला ऑप्शन दिखता है इसमें हम छोटे बड़े कर सकते थे और इसका शेप्स बदल सकते थे। लेकिन यहाँ पे सारे के सारे जो हमें देखने को मिलते हैं ऑप्शन, इसमें सब में हमें साइज़ को छोटा बड़े करने का ऑप्शन मिलता है। और यहाँ पे साथ में इसके नीचे जो आपको नेम्स दिए गए हैं आइकॉन्स के, उसे भी आप चाहे तो छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब आप अपने थर्ड पार्टी आइकॉन्स को भी ऐड करके अपने मोबाइल को सजा सकते हो। तो देख लीजिए मैंने यहाँ पे 3 आइकॉन पैक्स को डाउनलोड किया है और यहाँ पे एक एक रख के मैं आपको दिखा रहा हूँ, जो कि काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। आप अपने फ़ोन को और भी बेहतर सजा सकते हैं इन आइकॉन पैक की मदद से। और नेक्स्ट वाला ऑप्शन है ऐप लेआउट का, तो इसमें आप आइकॉन सजा सकते हो, 4 की लाइन या 5 की लाइन, आपकी मर्ज़ी। तो ये पहले से ऑप्शन था, इसमें लाकर रख दिया गया है। और फिंगरप्रिंट में मुझे कोई भी नया फिंगरप्रिंट का एनिमेशन नहीं दिखा, यही सारे के सारे सब पुराने ही हैं, लेकिन एक जगह लाकर रख दिया गया है। और ये वाला ऑप्शन जो है ये काफ़ी कमाल का है, जैसा कि आपको ऑक्सीजन OS में देखने को मिलता है। जैसे कि अगर आप नोटिफिकेशन पैनल को ऊपर से खींचते हो तो पहले यहाँ पे सिर्फ एक ही कलर हमें देखने को मिलता था, दूसरे ColorOS के अपडेट में जैसे कि 7 में 5 में सिर्फ ग्रीन कलर रहता था, क्योंकि ओप्पो का कलर जो है ब्रांड कलर वो ग्रीन कलर का है। लेकिन यहाँ पे अब अपडेट करने के बाद आप चाहे तो इसमें कोई सा भी कलर रख सकते हो। जैसे कि अगर आपने ये वाला रखा डिफ़ॉल्ट, तो अलग अलग जैसे कि यूजेज में, जैसे कि आपको क्लॉक में एक कलर आ गया, सेटिंग में एक कलर आ गया, वैसे आपका कैलकुलेटर में एक कलर आ गया, ऐसे चेंज होता रहेगा। आप चाहे तो इसमें तो कोई सा भी कलर रख सकते हो, उस हिसाब से ये कलर चेंज होता रहेगा। अगर आपको टोटल एक ही कलर मेंटेन करना है, जैसे कि आपके वॉलपेपर या थीम के हिसाब से, जैसे कि येलो या पर्पल या ग्रीन, तो आप ऐसे भी सेट करके अप्लाई कर दोगे। तो देख लीजिए यहाँ पे मैंने ऊपर से खींचा तो ये वाला येलो हो गया, और कैलकुलेटर में जाता हूँ ये भी येलो हो गया, और क्लॉक में देख लीजिए ये भी येलो हो गया। तो एक अच्छा अपडेट है मुझे लगा अपने फ़ोन को और भी कस्टमाइज़ करने के लिए। जिन लोगों को कस्टमाइजेशन पसंद है उनके लिए बहुत ही बेहतर है। और नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे फॉन्ट और डिस्प्ले साइज़ का मिलता है, तो ये आप देख सकते हो। और यहाँ पे जो नोटिफिकेशन ड्रॉर है इसे भी थोड़ा अपडेट किया गया है। देख लीजिए पहले यहाँ पे हमें शेप्स ज़्यादा तरीके के नहीं देखने को मिलते थे, लेकिन यहाँ पे अब कई तरीके के शेप्स देखने को मिलते हैं। और साथ में देख लीजिए अगर आप इसे स्क्वायर टाइप रखते हो तो आपको यहाँ पे बॉर्डर भी देखिए स्क्वायर दिखते हैं। अगर आप इसे राउंड रख दोगे तो यहाँ पे देख लीजिए कॉर्नर्स भी थोड़े राउंड्स की तरह हो गए हैं, जो कि देखने में काफ़ी कूल लगते हैं। और यहाँ पे दिखा दिया गया है कि जैसे कि आपका नोटिफिकेशन पैनल ऐसा रहेगा, कोई नोटिफिकेशन आएगा तो आपको ऐसा दिखेगा, यानी टुकड़ों टुकड़ों में दिखेगा। काफ़ी अच्छा लगता है मुझे। और दोस्तों यहाँ पे अगला और आखिरी अपडेट जो है इस वाले ऑप्शन में, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। लोग इसे रखने के लिए थर्ड पार्टी का यूज़ करते हैं, लेकिन कंपनी ने खुद ही इसमें डाल दिया है। अगर आपको नोटिफिकेशन आते समय आप सोचते हो कि मेरा ऐसा स्क्रीन जो है कॉर्नर में लाइट्स आती रहे, तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन इन्होंने दे दिया है। अगर आप इनकमिंग कॉल्स में भी इसे सेट करना चाहो तो कर सकते हो। इसमें भी कलर के ऑप्शन हमें देखने को मिलते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे पर्पल वाला रख दिया, तो अगर मुझे कोई भी कॉल आएगा तो कॉर्नर्स में ऐसे लाइट्स मुझे ब्लिंक करते हुए दिखाई दिए जाएंगे, जो कि काफ़ी कूल और काफ़ी मस्त लगता है। आपको कैसा लगा ये वाला ऑप्शन मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अब बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ।
और दोस्तों यहाँ पे अगला अपडेट जो है, अगर आप इसमें सपोज़ कोई भी वॉलपेपर रखना चाहते हो तो इनके तरफ से हमें वॉलपेपर आइडियाज़ देखने को मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पे मैं सोचता हूँ कि मुझे ब्लू कलर का वॉलपेपर रखना है और मैं यहाँ पे जाके सेट एज वॉलपेपर पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे एक देख लीजिए, यहाँ पे आइडिया का आइकन यानी कि एक बल्ब का आइकॉन दिखता है जो कि इनके हिसाब से आइडिया है। बल्ब वाले आइकॉन पर अगर जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख लीजिए ऑटोमेटिक इस वॉलपेपर को रीड करके मुझे कुछ रिजल्ट यहाँ पे देखने को मिलते हैं, जैसे कि ये वाला, ये। और मैं आपको एक ख़ास बात बता दूँ, यहाँ पे जितने भी तरह के आपको पैटर्न्स देखने को मिलते हैं, आप जिस भी वॉलपेपर को सेलेक्ट करके आइडिया पे सिलेक्ट करोगे यानी कि आपको उसी पैटर्न से जुड़े आपको कलर्स चेंज होते रहेंगे, लेकिन मिलेंगे आपको वही पैटर्न के वॉलपेपर। देख लीजिए अभी भी वही वॉलपेपर्स हैं लेकिन कलर्स यहाँ पे चेंज हो चुके हैं। तो आप अगर जो भी वॉलपेपर रखना चाहते हो आप रख सकते हो अपने मर्ज़ी से। और आइडिया पर क्लिक कीजिए तो यहाँ पे देख लीजिए रीड करने के बाद आपको जो भी रिज़ल्ट आएंगे वही रिज़ल्ट आएंगे, लेकिन कलर्स चेंज होते रहेंगे। तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है जो कि आपका फ़ोन खूबसूरत लगने के लिए मदद करेगा। और यहाँ पे एक मुझे अपडेट दिखा जो कि काफ़ी फ़नी भी है और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है। ये कंपनियाँ इतना बारीकी कैसे सोच लेती हैं मुझे पता भी नहीं चला। आप भी देखिए, अगर मैं नोटिफिकेशन पैनल को ऐसे खींचता हूँ और ब्राइटनेस को कम ज़्यादा करता हूँ तो यहाँ पे देख लीजिए आपको एक छोटा सा सन वाला आइकॉन दिख रहा होगा। ये देख लीजिए कैसे राउंड घूम रहा है। अगर मैं इसे कम कर रहा हूँ तो कम हो रहा है, यानी वापस उल्टा जा रहा है। अगर मैं इसे बढ़ाता हूँ ब्राइटनेस तो घूम के इधर आ रहा है। ये काफ़ी मस्त लगा मुझे, आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। और यहाँ पे देख लीजिए, अगर मैं वॉल्यूम को अप डाउन करने की कोशिश करता हूँ और यहाँ पे लाइन पर क्लिक करता हूँ तो मैं जैसे ही लाइन पर क्लिक करके ऊपर नीचे करता हूँ लाइन थोड़ी सी मोटी हो जाती है और जैसे हटा देता हूँ फिर यह लाइन पतली हो जाती है। जैसे कि देख लीजिए मैं अलार्म वाली लाइन को कम करना चाहता हूँ, ये अलार्म वाली लाइन मोटी हो गई, अब इसे मैं छोड़ देता हूँ फिर से पतली हो गई। तो ये एक छोटा सा अपडेट था। दोस्तों अगर आप सेटिंग में जाने के बाद लॉक स्क्रीन वाले सेटिंग में जाते हो तो आपको यहाँ पे लेहुआ लॉक स्क्रीन नाम का एक ऑप्शन मिलता है। अगर आप इसे ओके कर दोगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे आपको जो होम पेज पर जो वॉलपेपर आता है ये ऑटोमेटिक चेंज होता रहेगा। हर बार आपको एक नया वॉलपेपर यहाँ पे देखने को मिलता रहेगा, लेकिन इसके लिए आपका डेटा खर्च होता रहेगा। तो ये इसे आप चाहे तो इसे ऑफ भी कर सकते हो। और यहाँ पे सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ मुझे जो लगी वो है यहाँ पे डार्क मोड में यहाँ पे 3 ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आपको जाना होगा डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस वाले ऑप्शन में। ये अगर आप डार्क वाले ऑप्शन में जाओगे तो यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन देखने को मिलेंगे, यानी कि सबसे कम वाला जो है इसका नाम है जेंटल। अगर बहुत सारे लोगों को ऐसा पसंद है एकदम लाइट ग्रे तो आप ये रख सकते हो। अगर आप मीडियम चाहे तो मीडियम रख सकते हो, यानी कि एक डल ब्लैक होगा और ग्रे से थोड़ा ज़्यादा होगा। अगर आपको डीप प्योर ब्लैक चाहिए तो आप ये भी रख सकते हो, तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। लेकिन यहाँ पे एक ऑप्शन मैं बताना भूल गया, जैसे कि अगर आप सिंगल हैंड से यूज़ कर रहे हो और आपको सिंगल हैंड से यूज़ करते समय आपको सबसे ऊपर वाला आइकॉन यूज़ करना है तो आपको धीरे से आपको इस साइड से ऐसे करना होगा, तो सारे के सारे आइकॉन्स आपको एक साथ यहाँ पे नज़र आ जाएंगे और एक उंगली से आप कोई सा भी आइकॉन सेलेक्ट करके उसके अंदर जा सकते हो। चाहे आप इधर से कीजिए चाहे आप इधर से कीजिए, आपको काम आसानी से बन जाएगा। तो दोस्तों ये थे सारे अपडेट्स जो कि ColorOS 11 में मुझे मिले। अगर मैं कुछ मिस कर गया तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपका जवाब दे दूंगा। अब बात करते हैं कुछ प्रॉब्लम्स के तरफ, क्योंकि ये एक बीटा वर्जन है और ट्रायल वर्जन है, तो जाहिर सी बात है इसमें कुछ ना कुछ तो गड़बड़ होगी ही, क्योंकि अभी तक पूरी तरह से स्टेबल अपडेट नहीं आया है। तो मैं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से अगर बताऊं कि मुझे इसमें क्या कमी लगी, तो सबसे पहला जो है वो कैमरा में, अगर मैं आपको डायरेक्ट जाके दिखाता हूं। तो सबसे पहले मैं कैमरा वाले ऑप्शन में गया और फ्रंट कैमरा मैंने ओपन किया। ओपन करने के बाद देख लीजिए यहाँ पे मोर वाले ऑप्शन में जाता हूँ और स्टिकर वाले ऑप्शन में जाता हूँ, और जाने के बाद यहाँ स्टिकर का ऑप्शन में जो है सेलेक्ट करता हूँ, तो यहाँ पे कुछ आएगा नहीं। पहले क्या होता था, यहाँ पे बहुत सारे एनिमेशन दिखते थे हमें जानवर के या कुछ भी सजने के लिए, तो यहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा है। अगर मैं कैमरा पर क्लिक करूँगा तो कैमरा ऑटोमेटिक बंद होके होम स्क्रीन आ जाएगा। तो ये एक गड़बड़ मुझे लगी, ये हो सकता है कि अपडेट करने के बाद ठीक ठाक हो जाए। और दूसरी जो मुझे प्रॉब्लम लगी वो ये है कि जैसे कि मैं अपने स्क्रीन का ब्राइटनेस जैसे रखता हूँ, जैसे कि 5 सेकंड या 30 सेकंड या 15 सेकंड, तो ये ऑटोमेटिक कुछ ही देर में नॉर्मल फिर से डिफ़ॉल्ट में चला जाता है 15 सेकंड में। जैसे कि मुझे कुछ काम करना हो, मैं 5 मिनट या 30 मिनट का रखता हूँ, तो थोड़ी देर में ऑटोमेटिक ये 15 सेकंड में चला जाता है। तो ये प्रॉब्लम मुझे लगी। और अपना एक्सपीरियंस में बताऊं चार्जिंग के समय, तो पहले जो चार्जिंग होती थी मुझे लगता था कि काफ़ी फास्ट होती थी और काफ़ी देर तक बैटरी बैकअप आता था, लेकिन अभी मुझे लग रहा है कि बैटरी बैकअप थोड़ा कम हो गया है और चार्जिंग भी थोड़ा देर से चढ़ रही है, ऐसा मुझे लगा मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना और हमारे साथ जुड़े रहना, क्योंकि हमारे चैनल पर सबसे ज़्यादा आपको कैशबैक ऑफर्स, डील्स और कूपन से रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती हैं। तो बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Pixel world hindi और अपना ख्याल रखना। Take care, bye bye.